देश के प्रधान मंत्री जी ने कहा कि सुवा उपसभापती जी हम लोगों के धरने पर चाय पिलाने के लिए आये थे और बहुत बड़ा दिल दिखाया उन्होंने मैं प्रधान मंत्री जी से कहना चाहता हूँ प्रधान मंत्री जी आप इतनी बड़ी लड़ाई को इतना छोटा मत बनाईए ये चाय पीने और पिलाने की लड़ाई नहीं है ये देश के करोणों किसानों के पेट और पीट पर जो लात मारा गया है उनका जो निवाला छीना है ये उसकी लड़ाई है ये चाय पीने की लड़ाई नहीं है इस लड़ाई को इतना छोटा क्यों बना रहे हैं आप देश का किसान देश का अनदाता करोणों का पेट भरता है आपका भी भरता है हमारा भी भरता है सांसदों का भी भरता है मंत्रियों का भी भरता है उसके इस महान योगदान के सामने ये चाय बहुत छोटी चीज है उसकी चिंता कीजिए आज हमारे तमाम भी पक्ष के मित्रों ने सदन का भहिस्कार किया मुद्दा साफ है हम लों का सस्पेंशन भी कोई मुद्दा नहीं है अगर आप जिंदगी भर के लिए मुझे निलंबित करन लेने के लिए तैयार हूं लेकिन हमारे किसान भाईयों का जो निवाला चीना है वो निवाला वापस कीजिए प्रधान मंत्री जी जो इस देश के किसानों के पेट और पीट पे छुरा मारा गया है उसको इस काले कानून को वापस लेकर उनको उनको रहत पहुँचाईए प्रधान मंत्री जी यह काला कानून बगार वोटिंग के जबरन अलोकतांत्रिक आसमवैधानिक तरीके से जो पारित किया गया है लोकतंत्र की मर्यादा को संसत की मर्यादा को जो शर्मिंदा किया गया है उसको वापस कीजिए प्रधान मंत्री जी यह लड़ाई चाय पीन के निप्टा रहे हैं कि मैं बहुत आदर पूर्वक कि आपकी चाय आपको वापस करता हूं प्रधान मंत्री जी लेकिन मैं यह कहना चाहता हूं कि देश के करोणों किसानों का जो आपके निवाला चीना है उसको वापस कीजिए सस्पेंसर मुद्दा नहीं नेलंबन मुद्दा नहीं जो कुछ उस दिन हुआ सादन के अंदर वो पूरे देश ने देखा भार्ती जन्ता पार्टी आपकी पार्टी राज्यसभा में अल्पमत में थी अकाली दल विरोध कर रही थी बीजेडी विरोध कर रही थी टी आरेस विरोध कर रही थी AIADM के सेलिक कमिटी की मांग कर रहे थी सीव सेना, NCP, कॉंग्रेस सारी पार्टी अभी रोध में थी RJD, DM के आम अदनी पार्टी उसके बावजूद ये काला कानून पास किया गया इसलिए इस लड़ाई को छोटा मत बनाईए ये इस देश के करोडों किसानों को धोखा देने का काम आपकी सरकार ने किया है आप कहते हैं MSP देंगे प्रधान मंतरी जी आप 2014 का अपना भासर भूल गए आपको याद नहीं है आपने क्या कहा था चुनाओ के पहले एक साल के अंदर फसल की लागत मुल का देड़ गुनादाम किसानों को दिया जाएगा पचास परसेंट मुनाफ़े के साथ फसल की कीमत दी जाएगी लेकिन आपकी सरकार ने सपत पत्र दे के सुप्रिम कोर्ट में कहा कि हम पचास प्रतिसत मुनाफ़ा नहीं देगे कितना धोका दोगे किसानों को कितनी बार उनके पीठ में छूरा मारोगे प्रधान मंत्री पूरे देश को आपको जवाब देना होगा आप पूरे देश का किसान आंदूलित है वो चाहे पंजाब का हो, हर्याना का हो, उत्तर प्रदेश का हो, बिहार का हो आपने MSP खतम कर दी, कानून में एक शब्द दिखाईए कहां आपने MSP लिखा है कोई ब्यापारी अगर नियूंतम समर्थन मूले से, कोई पुझी पती अगर नियूंतम समर्थन मूले MSP से कम में किसान से खरीद करेगा, तो वो किसान कहां गोहार लगाने जाएगा कौन सा नायाले उसकी बात सुनेगा, अगर आपने बिल में कानून में लिखा ही नहीं है MSP के बारे में, एक शब्द नहीं लिखा तीनों बिल में तो इसलिए, मैं फिर दोहरा रहा हूँ, अर्भी पक्ष के मित्रों को भी कह रहा हूँ, हम लोगों का निलंबन कोई मुद्द नहीं है, ये काला कानून, जो बिना वोर्टिंग के पास किया गया है, उसको वापस लिया जाए, और किसानों को राहत पहुँचाई दिया है, जए हिन इंक लाव दिनावाद।